तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको दिख ही रहा होगा कि मैं क्या आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। यहाँ पास मैं केवल question paper ही दिखाने वाला हूँ, तो ये आपकी सबसे बड़ी गलती होगी, क्योंकि आपको यहाँ पास एक रियलिटी बता देता हूँ question paper के बारे में कि अगर आप लोग question paper अच्छी तरीके से यहाँ पास लगा कर नहीं जाते हैं तो आपका जो एग्ज़ाम में नंबर जो आने वाला होता है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पास कम देखने को मिल जाएगा। और एक बात बता दूं कि जितना आपका मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इम्पोर्टेंट नहीं होता, उससे भी ज़्यादा आपका यहाँ पास question paper इम्पोर्टेंट होते हैं, क्योंकि question paper हम लोग अच्छी तरीके से जब एनालाइज करते हैं तो हमें क्या पता चलता है question paper के पैटर्न के बारे में, एक हमें आइडिया भी लगता है कि हमारा जो एग्ज़ाम है वो किस तरह आने वाला है और फ्यूचर में हमें किस तरह के यहाँ पास क्वेश्चन रेडी करने पड़ेंगे। तो अगर आप लोग इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते हैं तो मैं आप लोगों को अच्छी तरीके से यह पेपर को एनालाइज करा दूंगा। तो चलिए हम लोग यहाँ पास आपका टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पास आपका आता है डेट कि आप लोगों का एग्ज़ाम इस बार कब होगा। जो भी लोग यहाँ पास 2023 में यहाँ पर एग्ज़ाम देना चाहते हैं, और मैं आपको बता दूं कि सबको पता है कि इस बार आप लोगों का एनईपी सिलेबस यहाँ पर लागू हो चुके हैं। एनईपी सिलेबस आप कह सकते हैं कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, तो आप लोग को पता ही होगा कि 2022 में यहाँ पर डायरेक्ट लागू हुआ है। तो यहाँ पर जब 2022 में यहाँ पर आपका एग्ज़ाम हुआ था तो ये पहला पेपर है जो 2023 में आप लोग देखोगे, यानी कि अगर आप लोग 2022 का पेपर अच्छी तरीके से एनालाइज कर लिए तो 100% है यार कि आप लोग यहाँ पर अच्छे नंबर स्कोर कर लोगे, क्योंकि 2022 से ही आपका यहाँ पास पैटर्न लागू हुआ है जो सेम आपका 2023 में भी लागू होने वाला है। तो चलिए हम लोग यहाँ पर एक एक करके पूरे क्वेश्चन को देखते हैं। तो बहुत लोग का यहाँ पर डाउट होता है कि आप लोगों का यहाँ पर एग्ज़ाम कब होने वाला है। तो यहाँ पास मैं आपको बता दूं कि इस बार आप लोगों का एग्ज़ाम मार्च में देखने को मिल जाएगा या फिर आपका यहाँ पास अप्रैल में होंगे। कंप्यूटर सिस्टम आर्किटेक्चर का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पास बना के रख चुका हूँ, तो सिंपली जाइए उनको अच्छे तरीके से देख लीजिए। तो चलिए हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि आपसे किस तरह यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था। तो पहला आपका आता है यहाँ पर शॉर्ट टाइप क्वेश्चन के बारे में। तो पहला आपका क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिलेगा कॉम्बिनेशनल एवं सर्कुलर सर्किट के बारे में कि इन दोनों में आपको क्या करना है, अंतर बताना है। तो यहाँ पर मैं बता दूं कि ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो 2022 में यहाँ पर क्वेश्चन पूछे गए हैं वो 2023 में भी आ सकते हैं। अगर आपके मन में डाउट होगा तो सिंपली से आप लोग इन पूरे क्वेश्चन को रेडी कर लेना। मैं आप लोग के लिए केवल एक नहीं, आप लोग के लिए कई model papers यहाँ पास देने वाला हूँ, तो आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए यहाँ पास मैं चैनल क्रिएट किया हूँ। तो दूसरा क्वेश्चन भी यहाँ पर वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो कि है आपका यहाँ पर डिजिटल कंप्यूटर का एक स्वच्छ ब्लॉक डायग्राम दीजिए। अगर आप लोग यहाँ पास कंप्यूटर सिस्टम अच्छी तरीके से रेडी कर रहे होंगे तो यहाँ पास मैं आपको बता दूं कि डायग्राम पे आपको काफ़ी ज़्यादा फोकस करना है। आप लोग अपने कॉपी में अच्छी तरीके से क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग डायग्राम पे ज़्यादा फोकस करिएगा। अगर आपका डायग्राम अच्छा है तो एग्जामिनर आपको अच्छा नंबर यहाँ पर देने वाला है। तो आप लोग यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन को देख लीजिए, ये वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मल्टी कोर प्रोसेसर एवं मल्टी प्रोसेसर में क्या अंतर है, यानी कि यहाँ पर आपको अंतर बताना है मल्टी कोर प्रोसेसर के बारे में और मल्टी प्रोसेसर के बारे में। अगर आप लोग अच्छी तरीके से रेडी किए होंगे तो आपको यहाँ पर पता होगा। एंड इसके बाद फिर आपको आता है इंटरप्ट क्या है। ये वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंटरप्ट से बहुत सारे क्वेश्चन आपके यूनिवर्सिटी में यहाँ पर पूछे गए हैं और पूछे जाएंगे। भारत में कम से कम दो पैरेलल कंप्यूटिंग प्रोजेक्ट के नाम दीजिए, यानी कि आप कह सकते हैं कि भारत का ऐसा कौन सा पैरेलल कंप्यूटिंग प्रोजेक्ट है, उनके बारे में आपको यहाँ पर अच्छी तरीके से लिख देना है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अपने और अगले क्वेश्चन में। एंड यहाँ पास हम लोग देखेंगे अब लघुत्तरीय प्रश्न के बारे में। लघुत्तरीय प्रश्न यानी कि आपको कम से कम 200 शब्द में यहाँ पर लिखना पड़ेगा। जिनको कन्फ्यूजन होगा कि हमें कितना लिखना चाहिए तो आपके एक ही पेपर से पूरे डाउट क्लियर हो गए होंगे। आपको जो नीचे दिया गया है गेट के सिंबल ट्रुथ टेबल का उपयोग दीजिए। अगर आप लोग यहाँ पर एक्स और गेट अच्छी तरीके से रेडी किए होंगे एंड इसके बाद फिर आपका एंड गेट नॉर गेट अच्छी तरीके से रेडी किए होंगे तो आप लोग इजीली लिख सकते हैं। एंड ये काफ़ी ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है एंड ये कॉमन क्वेश्चन है, तो अगर आप लोग अच्छी तरीके से नॉर गेट एंड गेट समझ लेते हैं तो हंड्रेड परसेंट है कि आप लोग यहाँ पर अच्छे कर जाओगे। इसके बाद फिर आपके आता है रजिस्टर के बारे में, तो रजिस्टर को भी आप लोग यहाँ पर रेडी कर लेना और हम भी यहाँ पर जल्दी जल्दी आपको क्वेश्चन दिखा देते हैं ताकि आप लोग अच्छी तरीके से अपना क्वेश्चन को एक बार रेडी कर लीजिए। एंड इसके बाद फिर आपको आता है डाटा मूवमेंट को समझाइए, यानी कि आपको यहाँ पर डाटा मूवमेंट के बारे में अच्छे तरीके से बताना है और यहाँ पास आप लोग ध्यान दीजिए चित्र अच्छी तरीके से यहाँ पर रेडी करना है। यहाँ पास आपका जो फर्स्ट पेपर है उसमें डायग्राम को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर फोकस किया गया है, तो डायग्राम यहाँ पर अच्छे तरीके से देखना। चलिए हम लोग यहाँ पर और स्क्रॉलिंग करते हैं। तो इसके बाद फिर आपका वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि मेन मेमोरी क्या है और एक्सिलरी मेमोरी क्या है। इसके बाद फिर आपका नीचे और आएंगे पैरेललिज्म के बारे में, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में ये पूछ सकता है। अब यहाँ पर हम लोग लघुत्तरीय प्रश्न देख लिए हैं। अब इसके बाद हमारा फिर लास्ट सेक्शन बचता है, पास आता है दीर्घोत्तरीय प्रश्न के बारे में। अगर आप लोग इनमें से केवल दो क्वेश्चन अच्छी तरीके से कर दिए ना तो पास होने से कोई नहीं रोक सकता। आपको नहीं पता कि आप लोग कैसे एग्जाम की तैयारी करना है तो मैं आप लोग के लिए एक वीडियो बना चुका हूं, तो आप लोग प्लीज़ Playlist में जाकर चेक जरूर करना। पहला आपका आता है एडर के बारे में, दूसरा आपका डिकोडर के बारे में, मल्टीप्लेक्सर के बारे में, काउंटर्स के बारे में। तो ये ऐसे क्वेश्चन है जो कि आपकी यूनिवर्सिटी में पूछे गए थे। आप लोग इनका तीन अच्छे तरीके चित्र बना लेते हैं यानी डायग्राम, तो अच्छे नंबर लेकर आ जाओगे। एंड इस पेपर में आप लोग अच्छे तरीके से एनालाइज कर रहे होगे कि हर जगह यहाँ पर क्या पूछा गया है, डायग्राम पे बहुत ज़्यादा फोकस किया गया है, तो आप लोग यहाँ पर डायग्राम अच्छे तरीके से रेडी कर लेना। कंट्रोल यूनिट यानी कि यहाँ पर कुछ सीपीयू के बारे में बताया गया है, तो यहाँ पास आप लोग सीपीयू के बारे में अच्छे तरीके से लिख लेना। कुछ आपको यहाँ पर हार्डवेयर कंट्रोल यूनिट के बारे में, माइक्रो प्रोग्राम्ड कंट्रोल यूनिट के बारे में, तो आप लोग इनको रेडी कर लेना। प्लस आप लोग यहाँ पर जो डायग्राम है उनको रेडी कर लेना। तो दिए गए उत्तरी प्रश्न में यहाँ पर बहुत कम क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, क्योंकि इनमें पूछा ही बहुत कम गया है। स्पीड मेमोरी के बारे में पूछा गया है, कुछ आपको स्टॉक ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, तो आप लोग इनको अच्छे तरीके से रेडी कर सकते हैं। अगर आप लोग 2023 में एग्जाम देना चाहते हैं तो आप लोग प्लीज़ इन question paper को रेडी ज़रूर करके जाना। आता है या नहीं आता आपकी यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करेगा, लेकिन मैं यहाँ एक्सपीरियंस से बता सकता हूँ कि प्रीवियस question paper से बहुत सारे क्वेश्चन आपकी यूनिवर्सिटी में आएंगे और आते भी रहे हैं और आएंगे भी, इसलिए आप लोग question paper ज़रूर यूज करिए। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।